हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? आइए हम अपनी एक्सरसाइज को कंटिन्यू करते हैं। Exercise 12.1 question number third. Statement क्या गिवन है? A toy is in a form of an cone of radius 3.5 centimetre mounted on a hemisphere of same radius. ये हमारे पास कोई भी हेमिस्फीयर है, उसके ऊपर हमारे पास एक क्या रखा हुआ है? कोन रखा हुआ है। इसका जो रेडियस है वो हमारे पास क्या गिवन है क्वेश्चन में? 3.5 सेंटीमीटर। ये हमारे पास क्या है? रेडियस गिवन है। अब देखिए आगे, the total height of toy is 15.5 centimetre. इस टॉय की जो पूरी हाइट है वो हमारे पास क्या गिवन है? 15.5 सेंटीमीटर। देखिए इस जो टॉय की जो पूरी हाइट है वो हमारे पास क्या है? 15.5 सेंटीमीटर। ठीक है, हमें क्या निकालना है? Find the total surface area of toy. इस टॉय का हमें total surface area find out करना है। अब देखिए ये जो टॉय है, सबसे पहले हम देखते हैं इस ये ऊपर हमारे पास क्या बन रहा है, एक कोन बन रहा है और नीचे हमारे पास क्या बन रहा है? हेमिस्फीयर। सबसे पहले हम इस कोन की हाइट फाइंड आउट करते हैं। टोटल हाइट हमारे पास क्या है? 15.5। इसमें से अगर हम इस हेमिस्फीयर की हाइट को माइनस कर देंगे तो हम आसानी से कोन की हाइट निकाल सकते हैं। अब देखिए अगर ये रेडियस 3.5 है तो यहाँ से सेंटर से आउटर मोस्ट पॉइंट तक ये भी हमारे पास क्या हो जाएगा? रेडियस, ये भी हमारे पास क्या हो जाएगा? 3.5 सेंटीमीटर। तो इस कोन की हाइट निकाल सकते हैं। इस पूरी हाइट में से अगर हम इस वाली हाइट को माइनस कर दें तो हम ये वाली हाइट आसानी से निकाल सकते हैं। अब देखिए सबसे पहले हम लिखते हैं जो हमारे पास गिवन है, radius of cone. Radius of cone question में हमारे पास क्या गिवन है? 3.5 सेंटीमीटर। ठीक है, ये हमारे पास क्या गिवन है? रेडियस ऑफ कोन। इस हेमिस्फीयर की रेडियस भी हमारे पास क्या है? क्योंकि जो इसका बेस है यही हेमिस्फीयर का अपर पार्ट है, तो हेमिस्फीयर की भी रेडियस हमारे पास क्या गिवन है? रेडियस ऑफ हेमिस्फीयर क्या है हमारे पास? 3.5 सेंटीमीटर। ठीक है, अब देखिए इस टॉय की हाइट हमारे पास क्या गिवन है? 15.5। टोटल हाइट ऑफ टॉय क्या है हमारे पास? 15.5 सेंटीमीटर। कोन की हाइट हमारे पास क्या है? 3 पॉइंट नहीं, इसकी हेमिस्फीयर की हाइट हमारे पास क्या है? 3.5 सेंटीमीटर। हमें किसकी हाइट चाहिए? कोन की। So Height of cone. कोन की हाइट क्या कैसे निकालेंगे? टोटल टॉय की हाइट में से total height of toy minus कर देंगे रेडियस ऑफ हेमिस्फीयर या फिर height of hemisphere, radius of hemisphere, ठीक है। अब देखिए टोटल टॉय की हाइट हमारे पास क्या है, 15.5, 15.5 माइनस कर देंगे हम 3.5। 15.5 में से जब हम 3.5 को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 12 सेंटीमीटर। यूनिट हमारे पास क्या है, सेंटीमीटर। ये हमारे पास क्या आ जाएगी, इस कोन की हाइट। दैट मीन्स यहां से लेके यहां तक इस कोन की हाइट हमारे पास क्या हो जाएगी, 12 सेंटीमीटर। ठीक है, देखिए ध्यान से देखिए एक बार दोबारा, ये जो हाइट हो जाएगी हमारे पास, ये हमारे पास क्या हो जाएगी, 12 सेंटीमीटर। ठीक है, अब देखिए अब हमें निकालना क्या है क्वेश्चन में, total surface area of toy, total surface area of toy. अब देखिए अगर हम इस बीच वाले को नेग्लेक्ट कर दें, क्योंकि जो कोन का जो बेस है वो हमारे पास क्या है, हेमिस्फीयर का अपर पार्ट है, तो अगर हम इस बीच वाले को नेग्लेक्ट कर दें तो ये शेप हमारे पास कुछ इस तरीके से बनती है। इसका मतलब हमें क्या, क्या इससे क्या पता चलता है कि हमें सिर्फ इसका कर्व्ड surface area लेना है, क्योंकि जो कोन का बेस है, कोन को इस हेमिस्फीयर के ऊपर रखा हुआ है, जो कोन का नीचे वाला बेस है और हेमिस्फीयर का टॉप है, दोनों हमारे पास क्या है, एक ही है, इसलिए हम क्या लेंगे, कर्व्ड surface area, मतलब curved surface area of cone plus curved surface area of hemisphere, curved surface area of cone plus curved surface area of hemisphere. ठीक है, अब देखिए बच्चा, curved surface area of cone हमारे पास क्या होता है, पाई आर एल। आपको फॉर्मूले याद होनी चाहिए बच्चा, अदरवाइज आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर सकते। Curved surface area of cone क्या होता है, pi R L plus curved surface area of hemisphere हमारे पास क्या होता है, हमने इंट्रोडक्शन में पढ़ा था, two pi R square, two pi R square. ठीक है, अब देखिए सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए, एल पता होना चाहिए। एल हमारे पास क्या होता है, स्लैंट हाइट। अब देखिए जैसे हम इस वाली फिगर को ड्रॉ करते हैं, ये हमारे पास कुछ ऐसे बन रही है, हाइट हमने क्या निकाल लिया है, 12 सेंटीमीटर। रेडियस हमारे पास क्या है? 3.5 सेंटीमीटर। इस वाले फिगर को हमने यहाँ पे ड्रॉ कर लिया। ये हमारे पास हाइट है, ये हमारे पास बेस है और इसको हम क्या बोलते हैं? स्लैंट हाइट। हमें ये एल की वैल्यू पता होनी चाहिए। ये कितनी डिग्री एंगल बना रहा है? 90 डिग्री। तो हमारे पास परपेंडिकुलर भी है, बेस भी है, तो हम हाइपोटेन्यूज आसानी से निकाल सकते हैं पाइथागोरस थ्योरम से। कैसे? देखिए, सबसे पहले हम एल की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। कैसे निकालेंगे? By Pythagoras theorem. Pythagoras theorem हमारे पास क्या होती है? हाइपोटेन्यूज यानी ये हमारे पास क्या है? स्लैंट हाइट, एल स्क्वायर किसके इक्वल हो जाएगी? हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। अब परपेंडिकुलर हमारे पास यहाँ पे क्या है? 12 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे 12 सेंटीमीटर का स्क्वायर प्लस बेस, बेस हमारे पास क्या है? 3.5, 3.5 का स्क्वायर। अब देखिए 12 का स्क्वायर हमारे पास क्या होता है? 144। अब हम इस 3.5 को ब्रेक कर लेते हैं, 35 पॉइंट हटा के नीचे 10 अपॉन स्क्वायर टू सेवन। देखिए 12 का स्क्वायर 144, अब 35 को पॉइंट को हटाएंगे नीचे 10 आ जाएगा, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन, तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा? 144 प्लस सेवन अपॉन टू का स्क्वायर। ठीक है, अब हम इसे सॉल्व करना है। 144 प्लस सेवन का square 49 upon two, to का स्क्वायर 4, एलसीएम हमारे पास क्या आ जाएगा? 4। ठीक है, अब देखिए 144 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? 576। आप यहाँ पे भी लिख सकते हैं, देखिए 144 मल्टीप्लाई बाय में 4 प्लस 49। 144 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 576, 576 प्लस 49 डिवाइडेड बाय में 4। 576 और 49 को ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? 625 डिवाइडेड बाय में 4। ये किसके इक्वल आ जाएगा? L square. अब हमें तो क्या चाहिए? सिंपल एल चाहिए, तो ये उस तरफ जाके हमारे पास क्या हो जाएगा? रूट। तो एल की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी? Plus minus under root six twenty five upon four. ठीक है, 625 किसका रूट होता है? 25 का स्क्वायर, और 4 हमारे पास क्या होता है? 2 का स्क्वायर। तो स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल। देखिए एल को आप कैसे लिख सकते हैं? 25 का स्क्वायर अपॉन 2 का स्क्वायर। स्क्वायर से रूट कैंसिल, स्क्वायर से रूट कैंसिल, तो एल की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी? 25 अपॉन 2। 25 को 2 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास एल की वैल्यू क्या आ जाएगी?
12.5। इस तरीके से हमारे पास स्लैंट हाइट हमारे पास क्या निकल जाएगी, 12.5। अब हमारे पास रेडियस हमें पता है, स्लैंट हाइट हमने निकाल लिया है, हम आसानी से यहाँ पे वैल्यू पुट करके निकाल सकते हैं हमारे पास आंसर। देखिए कैसे, अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइए। कई बच्चों को यही कंफ्यूजन रहती है कि स्लैंट हाइट कैसे निकाल लिया है। हमने जस्ट यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई किया है और सिर्फ इसको सॉल्व किया है, ठीक है। अब देखिए, अब हम यहाँ पे सारी वैल्यू पुट कर देंगे। पाई की वैल्यू हमारे पास क्या है, 22/7 इंटू में आर, रेडियस हमारे पास क्या है 3.5, तो पॉइंट हटा के नीचे 10, 35/10 इंटू में एल, एल हमने क्या निकाला है, देखिए यहाँ पे 25/2, 25/2 प्लस 2 इंटू में पाई, पाई क्या है 22/7 इंटू में आर स्क्वायर, आर हमारे पास क्या है 3.5, पॉइंट हटाएँगे तो नीचे 10, प्लस पॉइंट हटाएँगे तो नीचे 10, क्योंकि हमारे पास क्या है 3.5 का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए, अब इसको कैंसिल करना है, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन, टू इलेवन जा, ऊपर हमारे पास क्या आ जाएगा इलेवन इंटू में ट्वेंटी फाइव डिवाइडेड बाय में टू, ठीक है। अब इस तरफ देखिए प्लस सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन, टू से टू कैंसिल, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन, टू को इलेवन से डिवाइड, इलेवन, ट्वेंटी टू को टू से डिवाइड करेंगे तो इलेवन, यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा इलेवन इंटू में सेवन, ठीक है। यहाँ तक आपको कुछ भी डाउट हो तो प्लीज बच्चों कमेंट सेक्शन में बताइए। अब देखिए, जब हम 11 को 25 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा 275, 275 डिवाइडेड बाय में 2 प्लस 11 इंटू में 7, 77, ठीक है। अब देखिए इसको ऊपर मल्टीप्लाई करते हैं, 275 प्लस, देखिए आप मल्टीप्लाई छोड़िए, 275 को 2 से डिवाइड करते हैं, हमारे पास क्या हो जाएगा, 2 से डिवाइड किए इसको, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू सेवन जा fourteen point five plus seventy seven. अब इन दोनों को ऐड करेंगे तो total surface area of toy हमारे पास क्या आ जाएगा 214.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, Total surface area of toy. एक बार दोबारा देखिए, ये हमारे पास कोई भी टॉय है, हमें इसका टोटल surface area निकालना है। ये टॉय कुछ इस शेप में होगा, क्योंकि जो कोन का बेस है वही इस हेमिस्फीयर का अपर पार्ट हो जाएगा, दोनों एक ही चीज है। तो इसका हम क्या लेंगे, कर्व्ड surface area. जब हम कोन का कर्व्ड surface area और इस हेमिस्फीयर का कर्व्ड surface area को ऐड करेंगे, जब ही इस टॉय का टोटल surface area बना सकते हैं हम। जस्ट हमने फॉर्मूला यूज किया है, कोन का surface area क्या होता है, पाई आर एल। सबसे पहले हमें एल निकालते हैं। एल हमने कैसे निकाला, पाइथागोरस थ्योरम से हमने एल की वैल्यू निकाली, उसके बाद जस्ट यहाँ पे हमने वैल्यू पुट कर दी, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, surface area of toy. ठीक है बच्चों, अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए और निहान क्लासेस को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.